नमस्कार, आप सभी का तत्काल संदेश में स्वागत है। Rewa इस वक्त की बड़ी खबर, जहां शिक्षक दिवस पर अतिथि शिक्षक संघर्ष समिति ने Rewa में मुख्यमंत्री के नाम जिलाधीश को सौंपा ज्ञापन। कार्य के अनुभव के आधार पर अतिथि शिक्षकों की पात्रता परीक्षा लेकर नियमित शिक्षा बनाने के लिए सौंपा ज्ञापन। Rewa जिले के साथ साथ पूरे प्रदेश के शासकीय स्कूलों में विगत 14-15 वर्षों से अतिथि शिक्षक पूर्ण निष्ठा, लगन व ईमानदारी के साथ अध्यापन कार्य कराते आ रहे हैं, जिन्होंने अपने भविष्य को सुरक्षित करने हेतु सैकड़ों बार ब्लॉक स्तर व जिला स्तर से लेकर प्रदेश स्तर तक धरना प्रदर्शन कर रैली के माध्यम से ज्ञापन दिया। शिक्षकों द्वारा कहा गया कि विगत 15 वर्षों से ज्ञापन और रैली के माध्यम से प्रशासन को अवगत कराने के बाद आज दिनांक तक हमारे भविष्य को सुरक्षित नहीं किया है। इसलिए महोदय, आपसे करबद्ध निवेदन है कि हम अतिथि शिक्षकों की कार्य अनुभव के आधार पर विभागीय पात्रता परीक्षा लेकर हमें नियमित प्राथमिक, माध्यमिक, उच्च माध्यमिक शिक्षक बनाने हेतु जल्द ही उचित कार्रवाई करने के आदेश उच्च अधिकारियों को देने का कष्ट करें, जिससे हमारा भविष्य सुरक्षित हो सके। इन्हीं आशाओं के साथ आपके आदेश की प्रतीक्षा करेंगे। तथा अतिथि शिक्षकों द्वारा यह भी कहा गया कि यदि मध्य प्रदेश सरकार 10 दिनों के अंदर हमारी प्रमुख मांगों का निराकरण नहीं करती है तो हम अतिथि शिक्षक संघ मध्य प्रदेश के तत्वाधान में शासन प्रशासन को सूचना देकर भोपाल की धरा पर ऐतिहासिक आंदोलन करेंगे, जिसकी संपूर्ण जिम्मेदारी शासन प्रशासन की होगी।
कहूँ अतिथि शिक्षकों को लेकर के आप यहाँ पर बैठी हुई हैं, तो ये आखिर इसका उद्देश्य क्या है?
सर, ये जो हम लोग अतिथि शिक्षक संघ हैं, विगत हम चौदह वर्षों से यहाँ पे कार्य कर रहे हैं और मध्य प्रदेश के शासन को हमने इतना मतलब स्कूल विभाग को हम लोगों ने संभव किया है, लेकिन दूसरों को सम्मान दे रहे हैं।
थोड़ा करीब आ जाइएगा।
आज हम लोगों का अपमान नहीं है। हम इतने सालों से शिक्षा जगत को संभाला है। अन्य अन्य राज्यों में भी बीजेपी सरकार है, उसने भी हम अतिथि शिक्षकों का नाम अलग है, लेकिन अतिथि वहाँ पे कोई शिक्षा मित्र बोलता है, कोई शिक्षाकर्मी बोलता है, कोई बहुत सारी जगह पे सबका भविष्य निर्धारित किया अन्य राज्यों में। क्या यहाँ पे मध्य प्रदेश में बीजेपी की सरकार है, केंद्र में भी बीजेपी की सरकार है और हम अतिथि शिक्षकों का कोई भविष्य नहीं है। ये सरकार हमारे लिए क्या क्या निर्णय ले रही है चौदह वर्षों में? इनको अपनी सत्ता चाहिए। हम अतिथि शिक्षकों को इतने वर्षों से आज देख लीजिए हम लोगों की उम्र कितनी हो रही है। हम लोग पात्रता परीक्षा पास हैं और कई वर्षों से हम लोग काम भी कर रहे हैं। 2011 की भी परीक्षा पास है, 18 की भी परीक्षा पास है। कैसी योग्यता वो कहते हैं कि वो मान्य नहीं है। यदि यदि अतिथि शिक्षक अयोग्य है तो उनको इतने वर्षों से क्यों क्यों पढ़ाया गया था विद्यालयों में, क्यों रखा गया था? क्या अपने मध्य प्रदेश की जनता के साथ उन्होंने खिलवाड़ किया था अतिथि शिक्षकों को रखकर? जबकि अतिथि शिक्षक
मैडम, ये भी कहा जाता है कि मध्य प्रदेश सारे राज्यों में से सबसे ज़्यादा रोजगार देने वाला राज्य बना है, तो शिक्षा विभाग में क्या देखने को मिला है?
जितना रोजगार जितना रोजगार मिल रहा है आज इधर इन लोगों का एक बार कैमरा घुमा के दिखा दीजिए कि कितने रोजगार में है।
तो मैडम ये कहीं ना कहीं से अगर मैं शिक्षा विभाग की अगर बात करूं तो शिक्षकों को कहीं कहीं अपमान जैसी स्थितियां देखने को मिल रही है। उस संबंध में आप ये जो आपने सरकार चुनी है, कहीं ना कहीं से आप जैसे लोगों ने सरकार चुनी है, तो अब इनसे क्या उम्मीदें रखते हैं?
भैया आज हम लोगों हम उम्मीद यही रखते हैं कि भाई अन्य राज्यों की तरह हम लोगों का भी नियमितीकरण हो, हम लोगों का भी भाई बारह जैसे सब सब लोगों के लिए किया, हम लोगों के लिए भी नियमितीकरण करें।
अभी आपने जापान दिया है, जापान में क्या कुछ आश्वासन भी देखने को मिला है, केवल जापान बस ले लिया गया है?
अन्य राज्यों में भी। देखिए सर, अ, अभी चुनाव में हुआ तो उपचुनाव भी हुए थे, कई बार मुख्यमंत्री जी, बहुत सारे बीजेपी के मंत्री जी आए हैं, उन सबको ज्ञापन दिया गया। उन लोगों ने सिर्फ खाली एक ही काम किया कि ज्ञापन लिया हाथ में और ले जाके कचड़े के डब्बे में फेंक दिया। कोई हम लोगों के लिए कोई प्रतिक्रिया नहीं दी, ना कोई हमारे लिए भविष्य सुरक्षित करने के लिए आश्वासन दिया। जब भी मिलते हैं बस यही बोलते हैं धैर्य रखिए, धैर्य रखिए। कब तक धैर्य रखें? आज हमारे अतिथि शिक्षक ढाई सौ आदमी कम से कम काल के गाल में समा गए हैं। हम लोगों का भविष्य स्वीकृत क्यों नहीं कर रही है हम लोगों के लिए क्यों नहीं? यदि उन्होंने नियुक्ति की है परीक्षा की, तो हम अतिथि शिक्षकों का क्यों नहीं भविष्य उन्होंने निर्धारित किया जब ऑलरेडी उनके पास शिक्षा है।
चलिए बहुत बहुत धन्यवाद। शुभ नाम क्या है मैडम आपका?
मेरा नाम जया रानी नामदेव है, मैं REWA से हूँ।
अच्छा बिल्कुल, एक मिनट सर आ रहा हूँ। तो देखिए ये सबसे बड़ी समस्याएं हैं कि लगभग।